नमस्कार बच्चों, हम पढ़ रहे थे पाठ दो, व्याकरण का पाठ दो, वर्ण और वर्णमाला। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था स्वर और आज हम पढ़ेंगे व्यंजन। तो चलिए पढ़ते हैं व्यंजन। क, ख, ग, घ, ग। बच्चों, जैसे मैंने बताया कि हर व्यंजन के साथ स्वर जुड़ा हुआ होता है, आप यदि उसका उच्चारण करेंगे क तो क के बाद अ की ध्वनि निकलती है। ख ख के बाद अ की ध्वनि निकल रही है, यानी इन सभी व्यंजनों के साथ स्वर जुड़ा हुआ है। अगली लाइन है च, छ, ज, झ, य, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श श श, ह, क्ष, त्र, ज्ञ और ये श। तो बच्चों, क से लेके और ह तक तैतीस व्यंजन है। इनके अलावा ज, फ, ड और ढ का भी प्रयोग किया जाता है। ज और फ का प्रयोग उर्दू तथा अंग्रेज़ी भाषा के कुछ शब्दों में किया जाता है। उदाहरण के लिए देखते हैं, जैसे ज़मीन, फालतू, कॉफ़ी, मज़ाक, साफ़। ढ और ड वर्णों से कोई शब्द शुरू नहीं होता। ये वर्ण हमेशा शब्द के बीच या अंत में आते हैं। कौन कौन से शब्द हैं वो? ड और ढ। इनसे कोई शब्द शुरू नहीं होता, ये बीच में प्रयोग किए जाते हैं। उदाहरण के लिए देखते हैं, जैसे सड़क तो ड, ड बीच में ही प्रयोग हुआ है। कड़ाही, पहाड़, बढ़ना, पढ़ना। अब देखते हैं संयुक्त व्यंजन। अब हम पढ़ेंगे संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन के अंतर्गत आते हैं क्ष, त्र, ज्ञ और श। इन्हें संयुक्त व्यंजन क्यों कहते हैं? क्योंकि ये दो या दो से अधिक व्यंजनों से बने हुए वर्ण हैं। चलिए जानते हैं किस प्रकार से क्ष कौन कौन से व्यंजनों से जुड़ा हुआ है। जैसे क जमा श श श षटकोण, क जमा श, क्ष बना तो इससे शब्द बना रक्षा, कक्षा, अक्षर। त्र त्र, त जमा र, त्र त्र, त जमा र, पत्र, पुत्र और त्रिशूल शब्द बने त्र से। अब है ज्ञ, इसको हम ज्ञा बोलते हैं जनरली, लेकिन ये ज और या को मिलके बना हुआ है, इसलिए इसका हम इसका उच्चारण ज्ञ करेंगे। यज्ञ, ज्ञान, विज्ञान। हम पढ़ते हैं यज्ञ, ज्ञान और विज्ञान। अब देखते हैं आगे श्र। श्र शब्द श्र व्यंजन बना है श जमा र। स जमा र से मिलके बना है श्र। से बना हमारा शब्द श्री, श्रेणी, श्रीमान। तो ये थे संयुक्त व्यंजन। अब अगला है र का अन्य वर्णों के साथ जुड़ना। र र स्वर रहित र जिस व्यंजन के पहले आता है, उस व्यंजन के ऊपर इस प्रकार से र रूप में लिखा जाता है। जैसे हम देखते हैं इसका उदाहरण, हमने देखा जैसे क जमा र जमा म। अब म से पहले र आया है, इसलिए इसका प्रयोग म के ऊपर लगेगा आधी र में, ऐसे कर्म। क्या बनेगा शब्द? कर्म। जैसे प जमा र जमा व, आधी र है, हलंत लगा हुआ है, तो ये व से पहले आया है, इसलिए व के ऊपर लगेगा, तो ये बना पर्व। ऐसे ही का जमा र जमा य, या से पहले आया है आधा र, तो या के ऊपर लगेगा कार्य। एक और तरह से हम र का प्रयोग करते हैं, देखते हैं ये किस प्रकार से इसका उच्चारण होगा। र जब किसी व्यंजन के बाद आता है तब वह उसी व्यंजन के नीचे रूप इस प्रकार से रूप में लगता है। प जमा र, प के बाद र आया तो प के नीचे ही र लगेगा, इस प्रकार से प्र, ये बन जाएगा प्र। जमा ए जमा म, क्या बन गया? प्रेम। क जमा र, क के बाद र आया तो क के नीचे लग गया क्र जमा म, ये बन गया क्रम। तो ये हमने देखा दो प्रकार से रा का प्रयोग। एक और प्रकार से देखते हैं रा का प्रयोग। र जब ट या ड के बाद आता है तब वह इस प्रकार से ड्र नीचे इस रूप में लगता है, इस प्रकार से ये लगता है। तो देखते हैं किस प्रकार से कौन कौन से शब्दों में लगता है। ड जमा र ड्र जमा म ड्रम, ट जमा र ट्र जमा क ट्रक। तो बच्चों ये था रा का अन्य वर्णों के साथ जुड़ना।
अब हम करेंगे इसका घर पे अच्छे से अभ्यास। और अब जानते हैं संयुक्ताक्षर शब्द क्या है। व्यंजन गुच्छ यानी व्यंजनों का गुच्छा। दो व्यंजनों के मेल से बने वर्णों को संयुक्ताक्षर या व्यंजन गुच्छ कहते हैं। किससे बने हुए? दो व्यंजनों के मेल से। व्यंजन गुच्छ में पहला व्यंजन स्वर के बिना या आधा होता है और दूसरा व्यंजन स्वर के साथ या पूरा होता है। उदाहरण के लिए देखते हैं, मक्खन। क स्वर के बिना है तो ख स्वर के साथ है। युद्ध में देखिए, द स्वर के बिना है और ध स्वर के साथ है। बिल्ली ल स्वर के बिना है और दूसरा ल स्वर के साथ है। तो ये है संयुक्ताक्षर। संयुक्ताक्षर से बने कुछ शब्द को जानते हैं। स्वर के बिना को, स्वर के बिना मैंने आपको बताया कि जिस व्यंजन के नीचे हलंत लगा होता है वह व्यंजन स्वर के बिना कहा जा सकता है और कहते हैं उसे। क स्वर के साथ है ख और व्यंजन गुच्छ बना कुख। तो क आदि क और ख, इससे हम क्या शब्द बनाया? मक्खन, मक्खी। ऐसे ही ब ब के नीचे हलंत, यानी कि ब आधा है, स्वर बिना है, और दूसरा ब स्वर के साथ है तो ये पूरा है। एक आधा ब और पूरा ब ब ब से बना डिब्बा, धब्बा। अगला है प, अगला है प, ये प के नीचे हलंत लगा है तो स्वर के बिना है, और फिर है य, या पूरी है, यानी एक पूरी प, आधी प और पूरी य, इससे क्या बना? प्याज और प्याला। तो बच्चों ये था आपका वर्णमाला वाला पाठ दो, वर्ण और वर्णमाला पाठ दो यहीं समाप्त हुआ। अब इसके अभ्यास कार्य को मैं अगली वीडियो में आपको समझाऊंगी। तब तक के लिए धन्यवाद।